Hey everyone, welcome back to the channel. Friends, इस वीडियो में हम ये सीखने वाले हैं कि कैसे आप अपने WordPress वेबसाइट में यूआरएल को रीडायरेक्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर आपका कोई यूआरएल है, ओल्ड यूआरएल है और अब अगर आपने उसको चेंज कर दिया है, बट बिकॉज वो ऑलरेडी गूगल में रैंक कर रहा है या फिर ऑलरेडी आपने अपने मार्केटिंग एफर्ट्स के थ्रू बहुत सारी जगह उसको ऑलरेडी प्लेस कर रखा है, तो इस केस में अगर आपका ओल्ड यूआरएल कोई विजिट करेगा तो उसे 404 की एरर दिखाई देगी। इस एरर को रिजॉल्व करने का तरीका यह है कि आप अपने पुराने यूआरएल को नए यूआरएल पर रीडायरेक्ट कर दें या किसी और यूआरएल पर रीडायरेक्ट कर दें, सो दैट ऑटोमेटिकली जो भी यूज़र पुराने यूआरएल को विजिट करेगा वो ऑटोमेटिकली रीडायरेक्ट हो जाए आपके नए यूआरएल पर या फिर नए वेब पेज पर। इससे जो आपका कस्टमर एक्सपीरियंस है, यूज़र एक्सपीरियंस है, वो बना रहेगा और गूगल की नज़रों में यानी किसी भी सर्च इंजन की नज़रों में आपकी जो रैंकिंग है वो भी इफेक्ट नहीं होगी। तो जल्दी से समझ लेते हैं कि इसको कैसे करते हैं WordPress में। इसको हम बोलते हैं 301 redirect, परमानेंट रीडायरेक्ट। और इसको करने के लिए जो प्रोसेस है वो बहुत ही ईजी है, सिंपल है। आपको सिर्फ इस वीडियो को लास्ट तक देखना है और सारे step as it is follow करने हैं, तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। एंड फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं बता देता हूं, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए, सो दैट हमारी आने वाली जितनी भी वीडियोज़ हैं उनका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आ चुके हैं हम अपनी कंप्यूटर स्क्रीन के अंदर और यहाँ पर हमें जाना है पेजेस पर। तो यहाँ पर आपको दिखाने के लिए हमारे पास प्राइवेसी पॉलिसी का एक पेज है, इसको मैं व्यू करता हूँ सबसे पहले और देखते हैं कि अभी इसका जो यूआरएल है वो क्या है। तो आप देख सकते हैं यूआरएल है प्राइवेसी हाइफन पॉलिसी। अब अगर मैं इस यूआरएल को चेंज कर देता हूँ, किसी भी रीज़न की वजह से मुझे इस पेज का यूआरएल चेंज करना पड़ रहा है, लेकिन ऑलरेडी ये यूआरएल जो है वो बहुत जगह शेयर्ड है, तो क्या होगा? तो मैं यहाँ पर प्राइवेसी पॉलिसी की जगह कर देता हूँ सिर्फ प्राइवेसी, यानी जो अब नया यूआरएल है वो है स्लैश प्राइवेसी। और अब यूआरएल चेंज करने के बाद अगर आप पुराना यूआरएल, क्योंकि अब ये हमारे एक पुराना यूआरएल हो गया जो हमारी वेबसाइट पर एग्जिस्ट नहीं करता है, अब मैं अगर वापस इसको रिफ़्रेश करूँ तो यहाँ पर मुझे पेज नॉट फाउंड की एक एरर दिखाई देगी कुछ इस तरह से। आप देख सकते हैं page not found nothing here, यानी अब ये जो यूआरएल है ये हमारी वेबसाइट पर एग्जिस्ट नहीं करता है क्योंकि हमने इसको चेंज कर दिया। तो अब आपके जितने भी यूज़र इस यूआरएल के थ्रू आपकी वेबसाइट पर आएंगे उन्हें भी सेम एरर दिखाई देगी। तो इस एरर को रिजॉल्व करने के लिए आपको इस पुराने यूआरएल को रीडायरेक्ट करना होगा आपके नए यूआरएल पर। तो उसे करने के लिए हमें आना होगा WordPress डैशबोर्ड में। डैशबोर्ड पर आकर आपको जाना होगा प्लगइन्स में और क्लिक करना है ऐड न्यू। हम यहाँ पर एक प्लगइन का यूज़ करने वाले हैं जो कि हमारी हेल्प करेगा redirection में। यहाँ पर आपको डालना है redirection, सिर्फ आपको इतना लिखना है redirection, और redirection लिख के एंटर करना है। यहाँ पर आपको कुछ प्लगइन्स दिखाई देंगे जिसमें सबसे पहला प्लगइन है redirection मैनेज 301 रीडायरेक्शंस, इसको आपको इंस्टॉल करना है।
और इंस्टॉलेशन फिनिश होने के बाद आपको इसे कर देना है एक्टिवेट। ये प्लगइन बहुत ही लाइट वेट प्लगइन है और हमारी हेल्प करता है जितने भी हमारे ओल्ड यूआरएल्स हैं उनको रीडायरेक्ट करने के लिए नए यूआरएल्स पर। तो हम जाते हैं सेटिंग्स पर। सेटिंग्स पर जाने के बाद कुछ सपोर्ट गाइड है, आपको स्टार्ट सेटअप पे क्लिक कर देना है, कंटिन्यू सेटअप पे क्लिक कर देना है और फिनिश सेटअप पे क्लिक कर देना है। ये जो भी इसकी बेसिक सेटिंग्स हैं उनको फिनिश करेगा और फिनिश करने के बाद अब आप आ जाएंगे कुछ इस तरह की स्क्रीन पर। आप आ जाएंगे कुछ इस तरह की स्क्रीन पर। अब यहाँ से हम जो पुराना यूआरएल है उसको रिडायरेक्ट करेंगे नए यूआरएल पर। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर एक ऑप्शन है सोर्स यूआरएल, मतलब आपका old URL, query parameter exact रखेंगे, टारगेट यूआरएल आपका नया यूआरएल और जो ग्रुप है वो किस तरह का बनेगा। तो यानी अब हम यहाँ से लेते हैं अपने इस पुराने यूआरएल को यहाँ से कॉपी करते हैं। कॉपी करने के बाद यहाँ पर इसको हम पेस्ट कर देते हैं। पेस्ट करने के बाद अब यहाँ पर एग्जैक्ट पैरामीटर रखना है हमें। उसके बाद नीचे टारगेट यूआरएल, टारगेट यूआरएल हमारा नया वाला था तो यहाँ पे सिर्फ उसके अंदर प्राइवेसी है यूआरएल के अंदर। अगर हम इसको देखें, यस, ये देखिए ये हमारा नया यूआरएल है। इसको कॉपी कीजिए। कॉपी करने के बाद यहाँ पर पेस्ट कर दीजिए। देखिए पुराना यूआरएल हमने डाला, नया यूआरएल डाल दिया, यानी पुराने यूआरएल पर जो भी कोई आएगा वो ऑटोमेटिकली रिडायरेक्ट हो जाएगा नए वाले यूआरएल पर। और यहाँ पर ऐड रिडायरेक्ट पर क्लिक कर दीजिए। ये देखिए यहाँ पर रिडायरेक्शन लग गया है और 301 का मतलब है परमानेंट रिडायरेक्ट, मतलब ये हमेशा के लिए रहेगा जब तक कि आप इसे डिसेबल नहीं करते। और इसको चेक करने का तरीका, आप यहाँ से चेक रिडायरेक्ट पर क्लिक कर सकते हैं और अगर ये वर्क प्रॉपरली वर्क कर रहा है तो आपको यहाँ पर एक ग्रीन सिग्नल दिखेगा कि ये प्रॉपरली वर्क कर रहा है। आप इसको चेक इस तरह से भी कर सकते हैं कि ये जो आपका पुराना वाला यूआरएल था, हम वापस जाते हैं, यहाँ पर इसको आप कॉपी कीजिए, एक इनकॉग्निटो मोड में जाइए और इसको पेस्ट करके एंटर मारिए। अगर ये रिडायरेक्ट हो जाता है, देखिए अब यूआरएल है, ये देखिए रिडायरेक्ट हो गया। प्राइवेसी पॉलिसी से ये ऑटोमेटिकली रिडायरेक्ट हो गया स्लैश प्राइवेसी पर। तो यानी हमारा जो रिडायरेक्शन है वो सक्सेसफुली काम कर रहा है। तो आप इस तरह से जितने भी रिडायरेक्शन है, जितने भी यूआरएल्स हैं जिनको आपने चेंज कर दिया है या नए यूआरएल पर रिडायरेक्ट करना चाहते हैं, आप उन पर 301 रिडायरेक्ट को लगा सकते हैं बहुत ईजिली। दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को दबा दो सो that हमारी आने वाली जितनी भी वीडियोज़ हैं उनका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। मिलता हूँ आपसे एक और नेक्स्ट कमाल वीडियो में, तब तक के लिए take care, thank you so much, have a nice day.